नाथिंग की तरफ से नाथिंग फोन 2A फाइनली इंडिया में लाँच किया जा रहा है इस फोन का लैंडिंग पीज फ्लिपकार्ट इंडिया की ओफिशल वेबसाइट पर अल्रेड़ी लाइव हो चुका है कमिंग सून वहाँ पर लिखा हुआ है फरवरी के महिने में ही इंडिया में लाँच कर दिया जाएगा और लाँच से पहले इस फोन के लाइव रेंडर अल्रेड़ी लीग हो चुके है और साथ इसाथ most of the specifications भी लीग हो चुके है तो आज की वीडियो में बात करते हैं Nothing Phone 2A के बारे में क्या-क्या माल मसाला यहां पर आपको मिल सकता है क्या specifications रहेंगे, क्या features रहेंगे, क्या कुछ नया आपको मिलेगा and most important, किस price point पर launch हो सकता है सारी चीज़ डिसकस करते हैं बस end of the video अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीज लाइक जरूर से करते ना So, without wasting any time, let's get started चलिए दोस्तों, start करते हैं बात्चित को और हमेशा की तरह सबसे पहले बात करते हैं फोन के build quality and design के बारे में तो dust and splash protection भी आपको मिलेगा So, build quality में तो आपको शिकायत नहीं आईगी लेकिन design के अगर बात करें तो यहाँ पर आपको बड़ा disappointment हो सकता है क्योंकि जो renders leak हुआ है उनको देख करके almost clear हो जाता है कि यहाँ पर आपको glyphless design देखने के लिए मिलेगा मतलब LED lights आपको नहीं मिलेंगे glyph interface यहाँ पर आपको नहीं मिलने वाला है हाला कि back जो है वो transparent back दिया गया है wireless coil भी यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिल रही है और यह जो design है it is very unlikely nothing's designs क्योंकि यहाँ पर आपको light punk हैं देखने को नहीं मिलने वाले है तो अगर आप expect कर रहे थे कि एक ऐसा phone जो budget में आएगा light punk हो के साथ में तो थोड़ी से disappointment आपको हो सकती है लेकिन हाँ दिखने में अच्छा है back panel में top left में camera setup दिया गया है अंदर के थोड़े बहुत elements आप देख सकते है front में आपको center punch hole मिलता है पतले पतले से bezels है पतले से chain आपको मिलेगी and colors की बात करें तो black and white दो colors में आपको phone मिलेगा तो दिखने में smartphone अच्छा है build quality अच्छी है glyph interface की कमी definitely यहाँ पर आपको मिलेगी तो मेरे इसाब से build quality अच्छी है design आपको ठीक ठाक मिलता है इसके बाद मैं display की अगर बात करेंगे तो 6.7 inches का बड़ा display यहाँ पर आपको मिलेगा तो content watching में तो आपको मज़ा आएगा लेकिन in hand feel जो है थोड़ा सा बलकी रहेगा single hand उसे थोड़ा सा difficult रहेगा लेकिन 6.7 inches का जो display दिया जाएगा center punch hole के साथ में रहेगा full HD plus का आपको resolution मिलेगा and 10 bit का OLED panel यहाँ पर आपको मिलेगा मतलब 1 billion के आसपास आपको colors मिलेंगे color depth बढ़िया रहेगी content watching का experience आपको बढ़िया रहेगा white wine L1 का certification मिलेगा HDR 10 plus का भी certification यहाँ पर आपको मिलेगा content watching में शिकायत नहीं आएगी colors बढ़िया रहने वाले है 20s to nylon का expect ratio 394 PBI के आसपास आपको pixel density मिलेगी somewhere around 1000 nits के आसपास आपको brightness मिलेगी तो visibility का भी issue नहीं रहेगा indoor visibility, outdoor visibility दोनों बढ़िया रहने वाली है plus 120 Hz का यहाँ पर आपको refresh rate मिलेगा तो smoothness भी यहाँ पर आपको काफी अच्छी मिलने वाली है मेरे इसाद जो ए display quality बहुत अच्छी है बाई साब display quality में आपको शिकायत नहीं आएगी बात करेंगे performance के बारे में तो इस phone को शक्ति प्रदान करेगा MediaTek की तरफ से आने वाला MediaTek Demensity 7200 chipset अब यह जो chipset है हमने इंडिया में अल्रेडी देखा है और chipset बहुत अच्छा है 4 nanometer पर बना हुआ chipset है energy efficient रहेगा hitting आईशू आपको कम देगा और performance आपको बहुत अच्छी निकाल के देगा क्यूंकि यहाँ पर आपको 2.8 gigaards की peak clock speed पर ARM Cortex A715 वाले course मिलते है तो day-to-day की performance आपको बहुत अच्छी मिलने वाली है smooth performance रहेगी वहाँ शिकायत आपको नहीं आएगी gaming graphics को समालने के लिए ARM Mali G610 MC4 GPU मिलता है जो की बड़िया GPU है gaming तो आपको अच्छी कराएगा ही कराएगा आपके graphic related task भी बहुत अच्छे से निप्टा देगा तो वहाँ भी शिकायत नहीं है साथ ही साथ UFS 3.1 वाला storage भी आपको मिलेगा तो read-write की speed आपको अच्छी मिलेगी app opening closing का time काफी fast रहेगा and end-to-do scores की अगर बात करें तो ये जो processor है लगबग 7,7,000 के असपास score करता है end-to-do पर और ये जो score है काफी promising scores है तो मेरे जिसाब से performance में आपको शिकायत नहीं हैगी performance आपको बड़ा मिलने वाली है बात करेंगे cameras के बारे में तो दो cameras का setup आपको पीछे की तरफ मिलेगा primary camera रहेगा 50 megapixels का and secondary camera भी यहाँ पर आपको 50 megapixels के मिलेगा दोनों cameras 50 megapixels के है secondary जो camera है महाँ पर आपको ultra wide angle lens मिलता है rare camera से आप 4K video record कर पाएंगे 30fps पर and most probably यहाँ पर आपको OIS का support भी मिल जाएगा तो मेरे जिसाब से rare camera setup तो बड़ी आपको मिलने वाला है front camera की अगर बात करेंगे तो front में आपको 16 megapixels का camera मिलेगा and 16 megapixels के selfie camera से आप 1080pixels में video record कर पाएंगे 30fps पर overall अगर camera setup की बात करें मेरे जिसाब से camera setup अच्छा मिलने वाला है camera setup में आपको शिकायर नहीं आईगी बात करेंगे बैटरी के बारे में 5000 mAh की बैटरी आपको मिलेगी बैटरी का साइस काफी अच्छा है 4 nanometer का chipset है amoled का display है साथ ही में 5000 mAh की बैटरी है मतलब backup आपको अच्छा मिलेगा normally switch पर 7 दिन दिन का backup आप आराम से निकाल पाएंगे साथ ही साथ चार्ज करने के लिए probably यहां पर आपको 33 watt की charging का support मिलेगा and 100% यहां पर charger आपको box में नहीं मिलने वाला है yes, charger आपको अलग से खरीदना पड़ेगा box के अंदर charger आपको नहीं मिलेगा 5000 mAh की बैटरी, 33 watt की charging मेरे हिसाब से battery module decent है बैटरी में आपको शिकायत नहीं आएगी charge करने के लिए type C अलपोर्ट मिलेगा हमारा प्यारा दुलारा 3.5 mm का खड़ा नहीं मिलने वाला है इस phone में भी 3.5 mm jack नहीं दिया जाएगा security privacy and sensors की बात करेंगे तो under display fingerprint scanner रहेगा face unlock option आपको मिलेगा चुटर पुटर इदर उदर के सारे sensors मिलेगे जाए रहे उसको proximity light sensor compass, accelerometer, फलाना, डिकाना NFC, 1FC सब मिलेगा भाई कोई कमी आपको नहीं मिलेगी so yes, sensors wise video phone रहने वाला है software के अगर बात करेंगे भाई आप software बहुत अच्छा मिलेगा android 14 मिलेगा out of the box यह काफी अच्छी बात है latest android version रहेगा साथी साथ nothing OS 2.5 यहाँ पर आपको मिलेगा जो की काफी साही experience आपको देता है कोई bugs नहीं होते, बहुत कम bugs आपको मिलते है and bloat wears नहीं होते है clean neat experience रहता है तो मेरे हिसाब से software के experience में आपको शिकायद नहीं है and card slot के अगर बात करेंगे obviously card slot यहाँ पर आपको नहीं मिलेगा दो ननो सीम आप लगा पाएंगे लेकिन expandable storage का option आपको नहीं मिलेगा बात करेंगे variants के बारे में तो यह जो स्मार्टफोन ने बताए जा रहा है कि start होगा 8GB प्लस 128GB से then 8GB प्लस 256GB and all the way up to 12GB प्लस 256GB तीन variants में आपको यह phone मिलेगा and price point के अगर बात करें तो बताए जा रहे है कि यह जो smartphone है somewhere around 27-28 thousand इंडिया में launch किया जाएगा अब 27-28 जेर के price point पर अगर यह smartphone इंडिया में launch होता है without glyph interface जो कि nothing का USP हुआ करता है one of the unique selling point है वो यहाँ पर आपको नहीं मिलता है तो क्या 27-28 जेर के price point पर यह smartphone without glyph interface आप खरीदना पसंद करेंगे या नहीं करेंगे comment करके अपनी राय जरूर से बता देना and वीडियो को अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज लाइक जरूर से कर देना करेंगे जरूर से करेंगे जरूर से करेंगे